हाँ आप बताओ बेटा, आ जाओ, खड़ी हो जाओ। हाँ।
सर मेरा नाम खुशी यादव है और मैं जो है एक आईएएस ऑफिसर बनना चाहती हूँ।
हम्म। भगवान करे, ईश्वर करे तुम्हारी इच्छा पूरी हो।
और सर मैं मैं जैसे मैं गांव से हूँ, मैंने गांव की हर चीज़ें देखी है और अपने समाज में सर जैसे धर्म एक मुद्दा है ना, मेरे मेरा जहाँ तक समझ है कि धर्म केवल धर्म जैसे आज के समय में जैसे लोगों ने बना दिया है, धर्म केवल हमारे वेदों में पुराने समय में बताया गया कि धर्म होता है बस जैसे होता है ना कि इंसान अपना जो होता है लोगों का कल्याण करना बस। पहले धर्म पे आज हिंदू मुस्लिम ये सब इंसानों ने बनाया है, जबकि धर्म पे जो राजनीति को लेकर के हर चीज़ को लेकर के मेन चीज़ें तो देखते ही नहीं कि मतलब हमें करना क्या चाहिए।
अच्छा एक बात बताओ, दो तरह की राजनीति देश में चल रही है, एक धर्म की और एक जाति की।
और यस सर। हाँ।
ये एक लोग धर्म के आधार पर जोड़ने की कोशिश करते हैं, दूसरे लोग अगड़े पिछड़े की बात करते हैं। इसको लेके आप क्या सोचती हो?
सर पहली बात तो दोनों गलत है। अगर नेता अच्छा वो होता है जो पूरे देश को जनता को साथ में लेके चले, ना कि धर्म के आधार पर, ना कि जात के आधार पर। अब अब हमारे ही समाज में गांव में लोग वोट देते हैं तो भाई हम अपने जात वाले को देंगे, चाहे वो काम करे या ना काम करे। पहली बात तो एक नेता देश का जो होता है कि वो जैसे वो देश का प्रतिनिधि है, तो नेता को देख करके उस युवा लोग और सारे लोग चलते हैं कि हाँ एक देश जैसा नेता जैसा होता है देश भी वैसा ही होता है।
अच्छा एक बात बताओ, हम ऐसे पूछ रहे हैं, जब आप टीवी देखती हो, जब आप debates देखती हो, जब लोग बोलते देखते हो, पहले तुम सोचती थी कि कोई टीवी वाला आए तो मैं भी बोलूं जरा क्या मेरे दिमाग में?
उसको या यस, मैं एक चीज़ पे तो बहुत ज़्यादा मैं मैंने मेरे गांव में एक बार लड़ाई हुई थी, प्रधान कोई काम नहीं कर रहे थे, तो उसमें मेरे चाचा की डेथ हो गई। मेरे भाई ने सब कुछ अच्छे से किया कि मतलब सच्चाई, उन्होंने पाँच साल तक प्रधान थे लेकिन ये काम नहीं किए गांव में। और उसके बाद जबकि यहाँ तक सर मेरे थाने में जाकर एफ I R नहीं दर्ज कर रहे थे क्योंकि वो भाई प्रधान है, उनका संपर्क विधायक से था। अब मान लेते हैं मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री बहुत अच्छे हैं, बहुत काम करते हैं, लेकिन मेन चीज़ क्या है ना, यहाँ पे सारे लोग भ्रष्ट हैं, छोटे स्तर से लेकर बड़े स्तर तक। कोई डीएम है वो भी भ्रष्ट है। जैसे होता है ना कि अगर कोई अच्छा काम करना चाहता है, इतिहास गवाह है, उसको मार दिया गया है, उसको दबा दिया जाता है, भाई काम नहीं करने दिया जाता है।
आए तुम तो खुद ही आईएएस बनना चाहती हो।
तो इसीलिए तो सर, क्योंकि मतलब अगर हमको पहले हाँ
ये आए- जितने आईएएस बने थे ना, ये भी समाज सुधारने के लिए चले थे और सबसे ज्यादा।
सर यही मेरा तो यही सिद्धांत है, मर जाना है लेकिन कभी भ्रष्टाचार नहीं करना है। और अगर कोई मतलब होता है ना कि सर अगर देश में काम करना ही ज़रूरी नहीं कि मुझे आईएएस ही बन के किया जा सके।
आप बोलो क्या बोलना चाहती हो, आपका नाम क्या है और आप क्या सोचती हो सारी चीजों पर। मैं अब एक एक सवाल तो नहीं पूछूंगा, आप लोग बोलो।
मेरा नाम प्रतिमा यादव है। आ, मैं यहाँ पे आर्य महिला पीजी कॉलेज में ग्रेजुएशन कर रही हूँ फ़िलासफ़ी से। और जैसे सर अभी तक आपने सबसे पूछा है ये क्वेश्चन कि आप जो हमारे देश में जो गवर्नमेंट वर्क कर रही है एक धर्म और एक जाति पे लेके, इस पे मैं सर ये कहना चाहती हूँ कि धर्म पे तो बहुत राजनीति हो रही है हमारे देश में आ, क्योंकि हम किसी भी एक वर्ग को लेके नहीं बोल सकते कि ये भारत है, ये हिंदुस्तान है, इसका मतलब ये नहीं है कि आ, ये सिर्फ हिंदुओं का देश है या मुस्लिमों का देश है। हम सेग्रीगेट नहीं करेंगे। हम ये कहना चाहते हैं कि क्यों किसी, मतलब ये सवाल हम लिटरली सरकार से पूछना चाहते हैं कि जब हमारा भारत एक सेक्युलर देश है और सेक्युलर है तो फिर क्यों इसको किसी धर्म और जाति पे डिवाइड किया जा रहा है? और जाति हमारी जो संविधान है, जब वो जाति को वो दे रही है कि हम, मतलब रिजर्वेशन को मैं सपोर्ट नहीं कर रही हूँ, बट मैं कह रही हूँ कि जैसे हमारा समाज पहले था, जब चेंज हुआ, अंबेडकर जी का बहुत बड़ा योगदान रहा है हमारे पूरे सोसाइटी को चेंज करने में, और शायद अंबेडकर जी नहीं होते तो मैं यादव हूँ, मैं नहीं पढ़ पाती।
तो अगर हम धर्म और जाति पे जाएँगे तो समाज को और देश को पीछे ले जाने के सिवा कुछ नहीं कर सकते। लेकिन अफसोस इस बात का है कि सियासत इसी मुद्दे पर हो रही। तुमको कुछ बोलना है?
नहीं सर, नहीं।
हाँ? सियासत का मुद्दा यही है। देखिए, आमतौर पर मैं सियासी लोगों से या सियासत की बातें या नेताओं से कम ही बातचीत करता हूँ। अब आप बताओ, आपका नाम क्या है? और इस तरह का कार्यक्रम मैंने भी Mahaul Kya Hai में पहली बार किया है, जब मैं इस तरह की लड़कियों के कॉलेज में आकर के और इनसे इनकी बात जानने की कोशिश कर रहा हूँ। बताओ
मेरा नाम श्रीनिधि सिंह है। आप
बताओ, मैं ये पूछ रहा हूँ कि अभी जो सियासत चल रही है, अभी जो समाज में चर्चा चलती रहती है हिंदू मुसलमान की, आप देखती हो, आपको लगता है कि नौजवानों की, यूथ की, लड़कियों की, उनकी प्रॉब्लम्स पे, उनकी ज़रूरतों पे, उनकी बातों पर सरकारों की तरफ से, नेताओं की तरफ से, मीडिया की तरफ से चर्चा बहुत कम होती है? जो असली मुद्दे उस पर चर्चा कम है और जो मुद्दे इधर उधर के हैं उस पर ज़्यादा है।
बिल्कुल सही बात है। हमारे जो मुद्दे उन पे तो बात होती ही नहीं है। हम अगर आप कभी भी कुछ भी लगा लें, news निकालें या आर्टिकल आप न्यूज़पेपर ही करें, तो उसमें मोस्टली हमेशा politics या क्या मुद्दे चल रहे हैं रिलीजियस से रिलेटेड, जो उनका मेन जिनसे उन्हें लगता है कि वो जीत सकते हैं, जो उनका पॉइंट है वो उन पे फोकस करते हैं। जो हमारे प्रॉब्लम्स है उनके बारे में, जैसे हमारे लिए अगर वुमेंस के लिए भी कुछ वैसा नीति निकलती है, कोई भी बेनिफिट का हमारा स्कीम निकलता है, वो एक बार लॉन्च हो जाता है, बट उसका प्रॉपर इन्फॉर्मेशन हमें कहीं नहीं मिलता है। हमें पता चलता है ये निकला है हमारे लिए, पर हमें भी तो उसके बारे में अच्छे से जानकारी हो। अगर हम news भी लगा लें उसमें भी हमें वो सब नहीं देखने को मिलता है। हमारे हक की बातें या हमारी जानकारी की बातें जिससे हमें फ़ायदा होगा, हमें वो सब जानने को नहीं मिलती हैं।
और अभी के माहौल पर क्या जो चल रहा है उसमें आपका क्या कहना है?
सर अभी का जो माहौल चल रहा है वो सिर्फ ये चल रहा है कि हम कैसे जीतेंगे, हम सत्ता में कैसे आएंगे। हमको इससे बिल्कुल नहीं मतलब है कि हमारे जो अभी जो बच्चे हैं, हमारे जो नौजवान हैं, वो कैसे बेरोज़गार हो रहे हैं, बेरोज़गारी का दर कैसे बढ़ता जा रहा है, इस पे बिल्कुल नहीं है। सिर्फ ये देखता जा, बस सरकार इसको देख रही है कि हम कैसे सत्ता में आएंगे, हमारी सरकार कैसे बनेगी, उनको कैसे गिराना है, हमें कैसे ऊपर आना है, बस ये चल रहा है।
कुर्सी का खेल। ये तुम्हारे समझ में आता है कि ये नेता खाली कुर्सी के खेल में लगे हैं?
कुर्सी का खेल।
हाँ सर, बिल्कुल समझ आता है कि सिर्फ मतलब कुर्सी के ही खेल पे लगे हैं। और मतलब ऐसा होता है ना कि एग्ज़ाम्स करवाते हैं और फिर लीक हो जाना और वैकेंसी वैकेंसी नहीं देते हैं देते हैं तो एग्ज़ाम कंडक्ट होता भी है तो लीक हो जाता है। तो ये तो बच्चों के लिए तो कुछ होता ही नहीं है, बस जो होता है सब सत्ता का ही होता है खेल।
गरीबों के लिए भी कुछ नहीं किया जा, जा रहा है। ऑक्सफोर्ड के रिपोर्ट के अनुसार एक परसेंट लोगों के पास चालीस देश के चालीस प्रतिशत मनी है उनके पास और इसकी वजह से गरीब और गरीब होता जा रहा है। गरीब गरीब लोग अपनी बीमारी का इलाज नहीं करवा पा रहे और गरीबों के बच्चे भी नहीं पढ़ पा रहे हैं।
आप क्या करते?